हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका एजुकेशन ग्रुप ऑफ उत्तराखंड में। आज हम उत्तराखंड से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जो कि उत्तराखंड की विभिन्न परीक्षाओं में पूछा जाता है, जो कि है उत्तराखंड के प्रमुख हिमनद अर्थात ग्लेशियर। आइए दोस्तों, हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ग्लेशियरों के बारे में पढ़ते हैं। दोस्तों देखिए, पिथौरागढ़। पिथौरागढ़ में पाए जाने वाले हैं मिलम, नामिक, रालम, पॉन्टिंग, पिनौरा, हीरामणि व काली ग्लेशियर। दोस्तों इसकी ट्रिक देखेंगे जो मैंने बनाई है। दोस्तों आप देखेंगे हमारे उत्तराखंड में एक कास्ट पाई जाती है राणा। तो दोस्तों देखेंगे हम राणा मीका पापी है। क्या है दोस्तों, पिथौरागढ़ में बताया जा रहा है, ये आप देख सकते हैं राणा पिथौरागढ़ में मीका पापी है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं राणा मीका पापी है। ठीक है दोस्तों, इधर देखेंगे आप रालम, नामिक, मिलम, काली। दोस्तों ये याद रखिएगा काली, और ये बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों यहाँ पे पॉइंटिंग है, लेकिन हमें पास से पॉइंटिंग बनाना है। ठीक है दोस्तों, बाकी आप अपना भी कुछ ट्रिक लगा सकते हैं। इसके बाद पी से पिनौरा। ठीक है दोस्तों, पी से, इस वाले पी से पिनौरा। राणा मीका पापी है। एक लड़का है जिसकी कास्ट राणा है, वह बोल रहा है कि वह अपने दोस्त को बता रहा है कि राणा मीका पापी है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों हम देखेंगे कि बागेश्वर में पाए जाने वाले। तो दोस्तों हम बागेश्वर में पाए जाने वाले ग्लेशियर देखेंगे कफनी, मैकतौली, पिंडारी, सुखराम व सुंदरडुंगा। तो दोस्तों इसका जो ट्रिक है वह है बागेश्वर में पी के एस एम एस आया, पी के एस एम एस आया या गया, कुछ भी लिख सकते हैं आप। बागेश्वर में पी के एस एम एस आया, बहुत इंपॉर्टेंट। पिंडारी, कफनी, सुंदरडुंगा, मैकतौली और सुखराम। ठीक है दोस्तों, क्या बागेश्वर में पी के एस एम एस आया, पिंडारी, कफनी, सुंदरडुंगा व मैकतौली। इसके बाद दोस्तों उत्तरकाशी। उत्तरकाशी दोस्तों हमें सिर्फ ट्रिक उनकी याद रखनी है जो जरूरी है, हमें फालतू ट्रिक बना के अपना माइंड पजल नहीं करना है। तो दोस्तों उत्तरकाशी का आपको पता है गौमुख गंगोत्री सबको पता है, यमुनोत्री पता है, बंदरपूंछ पता है जहाँ से यमुनोत्री का उद्गम है। इसका दोस्तों बस आपको डोरियानी याद करना है, ठीक है दोस्तों। उत्तर की डोर, क्या दोस्तों? उत्तर की डोर यानी उत्तरकाशी में डोरियानी ग्लेशियर स्थित है। इसके बाद दोस्तों चमोली, दोस्तों कहीं कहीं चमोली में दूनागिरी सही है। इसका कहीं किसी किसी बुक में हिपरा बामक या किसी किसी बुक में तिपरा बामक आपको मिलेगा। बद्रीनाथ, सतोपंथ व भागीरथी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्तरकाशी से कंफ्यूज ना होना इन केस ऑफ ग्लेशियर। तो दोस्तों इसका फॉर्मूला है सती भी दूं चमोली में। जैसे कि आप देख सकते हैं चमोली को बद्रीनाथ मिला है, हेमकुंड साहिब मिला है, माणा गांव मिला है। तो एक आदमी कहता है कि भाई सती भी दूं चमोली में, ठीक है दोस्तों। सा से सतोपंथ, ती से, ये देखिए दोस्तों आपको तिपरा बामक याद करना है, और यदि तिपरा बामक पेपर में नहीं मिलता है, हिपरा बामक पेपर में मिलता है, तो आप तब भी समझ जाएंगे, आपको ये याद हो जाएगा। सतोपंथ, तिपरा बामक, भागीरथी व दूनागिरी। और बद्रीनाथ तो दोस्तों आपको पता ही है, दूनागिरी, ठीक है दोस्तों। क्या था दोस्तों? सती भी दूं चमोली में। तो दोस्तों उस ट्रिक को जरूर याद कर दीजिएगा। टिहरी, इसके लिए मुझे कोई बताने की जरूरत नहीं आपको। खतलिंग ग्लेशियर जहां से भिलंगना का उद्गम स्थल है, और भिलंगना व भागीरथी का संगम कहाँ पे होता है दोस्तों? ये होता है गणेश प्रयाग में। दोस्तों हमें कनेक्ट करके पढ़ना है, यदि हम कनेक्ट करना सीख गए तो हमारे लिए पढ़ना और आसान हो जाता है। इसके बाद दोस्तों रुद्रप्रयाग में है चौराबाड़ी व केदारनाथ। दोस्तों इसकी क्या ट्रिक बताऊं मैं आपको, ये तो वैसे ही आपको याद होंगे ट्रिक, वो मात्र सिर्फ दो व तीन जिलों की थी, चौराबाड़ी, ठीक है दोस्तों। इसका आप कुछ भी बना सकते हैं, आर के सी, यहाँ से आपने रुद्रप्रयाग लिया, यहाँ से केदारनाथ लिया और यहाँ से चौराबाड़ी लिया। वैसे इतनी भी हमें ट्रिक नहीं बनानी है कि जिससे हमारा माइंड पजल हो जाए। तो आइए दोस्तों अब हम टेस्ट लगाते हैं। तो दोस्तों ये आपका टेस्ट है, देख सकते हैं हम कि निम्न में असुमेलित है। क्या दोस्तों नामिक, नामिक कहाँ है दोस्तों? नामिक है आपका क्या बागेश्वर में है? नहीं, यह कहाँ है दोस्तों? पिथौरागढ़ में। खतलिंग टिहरी, यह सही है। सतोपंथ चमोली, यह सही है। चौराबाड़ी रुद्रप्रयाग, यह सही है। तो इसका आंसर क्या बनता है दोस्तों? इनमें असुमेलित है नामिक बागेश्वर में। आपको ट्रिक बताई थी कि राणा मीका पापी है, रा से रालम, ना से नामिक, मी से मिलम, का से काली, पा से पॉन्टिंग व पा से पिनौरा। इसके बाद दोस्तों डोरियानी ग्लेशियर, उत्तर की डोरी, ठीक है दोस्तों। डोरियानी ग्लेशियर बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है पहले। डोरियानी ग्लेशियर स्थित है दोस्तों उत्तरकाशी में। इसके बाद दोस्तों आपका तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, ये तो दोस्तों पेटेंट क्वेश्चन है, यूकेएसएससी का पेटेंट क्वेश्चन है, उत्तराखंड की परीक्षाओं में आता ही आता है। कफनी ग्लेशियर है आपका बागेश्वर में।
चौथा क्वेश्चन आता है दोस्तों आपका कि सुमेलित युग्म का चयन करें। दूनागिरी पिथौरागढ़ में, सुंदर डूँगा बागेश्वर, मिलम उत्तरकाशी, चौराबाड़ी नैनीताल। इनमें सिर्फ सुंदर डूँगा बागेश्वर में सुमेलित है। आपको फॉर्मूला बताया था कि बागेश्वर में पी के एस एम एस आया, पी से पिंडारी, के से कफनी, एस से सुंदर डूँगा, एम से मैकतौली व एस से सुखराम। तो सुंदर डूँगा कहाँ है दोस्तों? बागेश्वर। क्या है दोस्तों? दूनागिरी कहाँ है? दूनागिरी चमोली में, सतू भी सती भी दू चमोली में। और मिलम कहाँ है दोस्तों? पिथौरागढ़, राणा मीका पापी है। ठीक है दोस्तों, पिथौरागढ़। इसका दोस्तों चौराबाड़ी कहाँ है आपका? रुद्रप्रयाग। यहाँ पे गांधी जी की अस्थियां बहाई गई थी। इसके बाद दोस्तों निम्न में कौन सा युग्म सही नहीं है? पिथौरागढ़, रालम, पॉन्टिंग ये सही है। बागेश्वर, कफनी, मैकतौली ये भी सही है। उत्तरकाशी, बंदरपूंछ, डोरियानी ये भी सही है। यानी इसका आंसर क्या होगा? इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई गलत नहीं है, सारे के सारे सही हैं। इसके बाद दोस्तों छठवां क्वेश्चन आपने करना है दोस्तों, यह कमेंट में आपने करना है कि रालम कहाँ है। ये इसके ऑप्शन है दोस्तों, रालम आपका बागेश्वर में, पिंडारी टिहरी में, सतोपंथ पिथौरागढ़ में या सत खतलिंग चमोली में। क्या ये सही है या आपको इनमें से ऑप्शन देखने हैं? ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों बहुत मेहनत से यह वीडियो बनाई गई है। मैं भी आपकी तरह एक एस्पिरेंट हूँ, मुझे जो इम्पोर्टेंट लगता है वही मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मैं ऐसे ही ऊर्जावर्धित होकर आप लोगों के लिए नई नई वीडियो लाता रहूँ। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।